नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम हिंदी व्याकरण की एक बहुत ही बेहतरीन बुक का हम रिव्यू करेंगे और ये बुक आप देख सकते हैं कि जैन ब्रदर्स है। W W W Parmesh dot in P U I मतलब है परमेश यूनिवर्स इंडिया पब्लिकेशन का ये बुक है दोस्तों। और बुक दोस्तों काफ़ी अच्छा है। अगर हिंदी का कोई बेहतरीन बुक आप सर्च कर रहे हैं तो आप इस बुक को ज़रूर परचेज कीजिए, क्योंकि इस बुक में समझाया काफ़ी अच्छे तरीके से गया है, ठीक है। और ये बुक आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश पटवारी जो चयन परीक्षा 2022-23 में होगा उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। साथ में जैसे यूपी लेखपाल का एग्जाम होता है या यूपी ट्रिपल एस सी पेट का एग्जाम होता है या जितने भी एग्जाम होते हैं जिसमें हिंदी इंपॉर्टेंट है उनके लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये बुक है, ठीक है। इस बुक के जो राइटर है आप देख सकते हैं विकास सिंह धाकर है, निधि सिंह परिहार है और दिनेश सिंह चौहान है, तीन राइटर है। तो सोच सकते हैं तीन, तीन पर्सन का इसे बुक में दोस्तों दिमाग लगाया तो कितना ज़्यादा बेहतर बुक होगा ये दोस्तों। और इनके और भी बुक दोस्तों आते हैं, उससे पहले हम बात कर लेते हैं एमआरपी के बारे में। तो इस बुक का जो एमआरपी है तीन सौ रुपये है, जिस पे आपको ऑनलाइन ऑफलाइन डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। इनके और भी बुक आते हैं, आप देख सकते हैं कि Panchayati Raj, ग्रामीण अर्थव्यवस्था, उसके बाद एक गणित का बुक आता है, कंप्यूटर का बुक आता है और प्रीवियस ईयर पेपर का बुक आता है। साथ में जो मध्य प्रदेश के जो स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम होते हैं उनके भी बुक आते हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। सभी बुक का दोस्तों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। पहले मैं आपको बता दूं नंबर ऑफ पेजेस के बारे में। तो नंबर ऑफ पेज आपको 200 पेज आपको देखने को मिलेंगे, 199 पेज आपको देखने को मिल जाएंगे। और इस बुक के जो पहले पेज में है, इस बुक के बारे में कुछ बताया गया है कि ये पब्लिकेशन कहाँ का है, इनका एड्रेस दिया गया है, राइटर के बारे में बताया गया है और यहाँ स्टूडेंट के लिए एक नंबर दिया गया है, ठीक है। इस पर कॉल कर सकते हैं आप, इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं। हालांकि मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से भी आप ऑर्डर कर सकते हैं, यहाँ से जानकारी ले सकते हैं और ऑर्डर भी कर सकते हैं। नंबर है seven nine eight seven two one one eight four seven, ठीक है। तो ये नंबर है। उसके बाद दोस्तों आप देखिएगा यहाँ पे इस बुक के राइटर के बारे में इन्होंने जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है कि इनका अचीवमेंट क्या है, इनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, हर एक जानकारी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा तीनों राइटर के बारे में, ठीक है। अब दोस्तों अगर हम देखें यहाँ पे इंडेक्स को देखें, विषय सूची को देखें, सबसे पहले हिंदी भाषा का विकास है, विराम चिन्ह के प्रकार है, समास की परिभाषा है, वर्ण विचार है, संधि, छंद, अलंकार, उपसर्ग, प्रत्यय, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, अनेकार्थी शब्द, लोकोक्ति, मुहावरे, शब्द भेद, तत्सम, तद्भव, वाक्यांश के लिए एक शब्द, शब्द युगम, युग में वाक्य शुद्ध और हिंदी साहित्य का परिचय, शब्द शक्ति, उसके बाद संज्ञा के संज्ञा से अव्यय तक, रस वर्तनी, एक वाक्य में उत्तर, ठीक है। और यहाँ देखिएगा पहला टॉपिक शुरू हो गया दोस्तों। पहले टॉपिक में आपको भाषा का विकास कैसे हुआ है तो उसके बारे में डिटेल थ्योरी आपको देखने को मिल जाएगा, डिटेल जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। हर एक बेसिक जानकारी को इस बुक में कवर किया गया है। जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसको टेबल में कवर किया गया, अच्छे तरीके से कवर किया गया है, ठीक है। बुक का दोस्तों प्रिंटिंग क्वालिटी, पेपर क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है देख सकते हैं जगह जगह टेबल में इन्होंने कवर किया है, बुलेट पॉइंट आपको देखने को मिलेगा।
ठीक है। हर एक जो भाषा के बारे में हर एक जानकारी है वो आपको देखने को मिलेगा। मध्यकालीन हिंदी हो गया, ब्रज भाषा क्या है, उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको, खरी बोली हो गया, मिश्रित भाषा हो गया, प्रमुख रचनाकार एवं रचनाएं हो गए। उसके बाद जो भी इम्पोर्टेंट है संविधान का भाग जो है उसके बारे में बताया गया है, यहाँ पे राज्य भाषा के बारे में बताया गया है। तो हर एक के इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको इस बुक के अंदर देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ से व्याकरण शुरू होता है, हिंदी व्याकरण, विराम चिन्ह के प्रकार, कितने प्रकार के विराम चिन्ह होते हैं उनके बारे में जानकारी देखने को मिलेगा। और जो फॉन्ट है दोस्तों इस बुक का, दोस्तों मुझे फॉन्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि बहुत सारे बुक होते हैं उनमें फॉन्ट बहुत छोटा होता है, बट इस बुक में फॉन्ट आपको छोटा देखने को नहीं मिलेगा, बोल्ड फॉन्ट देखने को मिलेगा और फॉन्ट आपको अच्छा देखने को मिलेगा। आसानी से आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा छोटा नहीं, अच्छा साइज है जो फॉन्ट का। आप यहाँ देख सकते हैं जो व्याकरण है बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया गया है, एग्जाम्पल के साथ कवर किया गया है और बहुत ही ईजी लैंग्वेज में कवर किया गया है, ठीक है। बुक को बहुत सिंपल इन्होंने बनाया हुआ है ताकि कोई भी जो बच्चे हैं ना आसानी से इस बुक को समझ सकते हैं, ठीक है। और हिंदी तो हमारा मातृ भाषा है, तो हिंदी को समझने में हमें दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब जैसे देखिए समास क्या होता है, तो समास को इन्होंने समझाया हुआ है, समास के भेद कितने होते हैं, पदों की प्रधानता के आधार पर समास, मतलब समास से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उनको इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से, शानदार तरीके से समझाने का कोशिश किया है, ठीक है। बुक में दोस्तों कोई कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा, हर एक समास को समझाया है, उससे रिलेटेड एग्जाम्पल आपको देखने को मिल जाएंगे, अच्छे खासे एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे। बुक को पढ़ने के बाद आपको हिंदी में कोई भी दिक्कत नहीं होगा, हिंदी व्याकरण को आप आसानी से कर सकते हैं। वर्ण हो गया, वर्ण विचार हो गया, उनको वर्ण क्या होता है, स्वर क्या होता है, दीर्घ स्वर क्या होता है, हर एक चीज़ को समझाने का इन्होंने कोशिश किया है एग्जाम्पल के साथ। और देख सकते हैं जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है उनको अच्छे तरीके से कवर किया है। इसी तरह आप देख सकते हैं संधि हो गया, संधि के प्रकार हो गए, संधि के भेद हो गए, और हर एक संधि को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने एग्जाम्पल के साथ है समझाया है। एग्जाम्पल भी आपको अच्छे खासे देखने को मिलेंगे और easy example, tough example, moderate example, हर एक तरीके के एग्जाम्पल इन्होंने दिया हुआ है, ठीक है। ये जो बुक दोस्तों आप देख रहे हैं ये प्रीवियस ईयर के कंटेंट पे आधारित है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं उन पे आधारित ये बुक आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एग्जाम में इस बुक से बाहर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। अगर आप इस बुक को तैयार कर लेते हैं तो जितने भी एग्जाम में हिंदी पूछे जाते हैं उन सभी के लिए आप तैयार हो जाएंगे, ठीक है। हिंदी में मैक्सिमम स्कोर ला सकते हैं इस बुक को पढ़ने के बाद। तो बुक दोस्तों अच्छा है, हिंदी इजी होता है, अगर आप अच्छे बुक से पढ़ते हैं तो आपको नॉलेज अच्छा होगा, आप स्कोर अच्छा कर पाएंगे। तो ये बुक दोस्तों काफ़ी इन्होंने सिंपल बनाया हुआ, अच्छा बनाया हुआ है। जैसे देखिए अलंकार, तो अलंकार के पहले इन्होंने भेद बता दिए, फिर शब्द अलंकार क्या होता है, अर्थ अलंकार क्या होता है, उनमें कौन-कौन से टाइप्स होते हैं, हर एक चीज़ को समझाने का इन्होंने कोशिश किया है, ठीक है। कहीं भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। बुक दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, ठीक है। उपसर्ग हो गया, प्रत्यय हो गया, एग्जाम्पल जो आप देख रहे हैं बुलेट पॉइंट के थ्रू भी काफ़ी कुछ समझाने का इन्होंने कोशिश किया है। जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको बुलेट पॉइंट से समझाया। जैसे देखिए ये जो होगा पर्यायवाची शब्द होना चाहिए, ठीक है। तो पर्यायवाची शब्द को आप देख सकते हैं, पर्यायवाची शब्द है, पर्यायवाची शब्द के काफ़ी सारे एग्जाम्पल आपको देखने को मिल जाएंगे और सभी एग्जाम्पल प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो ये बुक दोस्तों आपके आने वाले एग्जाम के लिए तो बहुत ज़्यादा उपयोगी है और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये इन्होंने इस बुक को बनाया हुआ है। बुक में कोई कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा, बुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और काफ़ी फ़ायदा आपको इस बुक से होने वाला है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये बुक आप ज़रूर परचेज़ कीजिए, एक बार आप ज़रूर अच्छे से इस बुक को पढ़िए क्योंकि बुक में काफ़ी कुछ अच्छे तरीके से कवर किया गया है, ठीक है। अब देखिएगा प्रत्यय संबंधी अशुद्धि हो गया, जो अशुद्धि है हर एक प्रकार के अशुद्धि को कवर किया गया है, ठीक है। जो ये भी पूछा जाता है एक नंबर का वाक्य शुद्धि से रिलेटेड क्वेश्चन, तो उसको समझाया गया है कि कहाँ कहाँ अशुद्धि हो सकता है और किस टाइप का हो सकता है, संज्ञा संबंधी हो सकता है, सर्वनाम संबंधी हो सकता है, क्रिया संबंधी हो सकता है। तो यहाँ एग्जाम्पल के साथ साथ उनके टाइप को भी समझाया गया है, जिससे आप समझ पाएंगे कि जो अशुद्धि है वो कहाँ पे आपको खोजना है और किस तरह से खोजना है, ठीक है। हिंदी साहित्य का परिचय हो गया, तो मैं हिंदी साहित्य के बारे में भी आपको बहुत ही अच्छे तरीके से इस बुक में समझाया गया है, ठीक है। कोई भी टॉपिक आपका छूटेगा नहीं, छोटे छोटे से छोटे टॉपिक को इस बुक के अंदर कवर किया गया है, ठीक है, अच्छे तरीके से कवर किया गया है। बुक में कोई भी कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा। बुक दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और शब्द शक्ति हो गया, यहाँ पे वर्ड पावर हो गया, ठीक है, उसको भी अच्छे तरीके से इन्होंने समझाने का कोशिश किया गया। लिंग हो गया, आ, कौन सा लिंग है कहाँ पे यूज होता है, स्त्रीलिंग कहाँ पे होता है, पुल्लिंग कहाँ पे होता है, तो ये समझाया गया है, ठीक है। और कारक हो गया, कर्ता हो गया, काल हो गया, हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से समझाने का इन्होंने कोशिश किया है, कोई भी कमी नहीं है दोस्तों। और एग्जाम्पल भी आपको भर के देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। रस हो गया, रस से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अलंकार हो गया, तो हर एक टॉपिक को, हिंदी के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं सभी को इस बुक के अंदर रखा गया और अच्छे तरीके से समझाया गया है। बुक का साइज आप देख सकते हैं दोस्तों, डायमेंशन काफ़ी अच्छा है, एक आ, कह सकते हैं कि एक स्क्वायर रेक्टेंगल के शेप में है, मतलब जो लूसेंट का छोटा वाला बुक होता है वैसा बुक का साइज नहीं है, मतलब बुक का साइज अच्छा है, लंबाई चौड़ाई आपको अच्छे डायमेंशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। बुक पढ़ने में आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। आप चाहे तो इस बुक के साथ, अगर आप जीके को अच्छा करना चाहते हैं तो इस बुक के साथ इनके चार्ट को भी ले सकते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे इनके काफ़ी सारे चार्ट आते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने कुछ चार्ट के यहाँ एग्जाम्पल दिए हैं। संशोधन, संविधान संशोधन हो गया, भारतीय संविधान हो गया, पर्यावरण हो गया, इतिहास हो गया, भारत एवं विश्व का भूगोल हो गया, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान हो गया, ठीक है। और यहाँ पे मेरे पास छः चार्ट है। यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था हो गया, भारतीय इतिहास हो गया, उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊँ, भारतीय भूगोल हो गया, यहाँ पे विश्व का भूगोल हो गया, संशोधन हो गया, पर्यावरण हो गया, ठीक है। तो इनके चार्ट को आप ले सकते हैं, ले सकते हैं और काफ़ी डिटेल में आपको जो थ्योरी है, मतलब जो स्टैटिक पॉइंट है और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उनको कवर किया गया इस चार्ट के माध्यम से। और ये वॉल चार्ट आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करने वाला है दोस्तों। तो अगर आप किसी एग्जाम को निकालना चाहते हैं सच में, तो आप इनके वॉल चार्ट को लीजिए, क्योंकि ये वॉल चार्ट आप देख सकते हैं वाटर प्रूफ है, ऊपर से एक प्लास्टिक का लेयर आपको देखने को मिलेगा और ख़राब नहीं होगा। जो मार्केट में अदर जो वॉल चार्ट आते हैं वो ख़राब हो जाते हैं बहुत जल्द, क्योंकि वो चीप क्वालिटी के होते हैं। बट ये जो वॉल चार्ट है दोस्तों काफ़ी अच्छा क्वालिटी को आप क्वालिटी का आपको देखने को मिलेगा और इनका डायमेंशन भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप इनके चार्ट को भी ले सकते हैं, इनके बुक को भी ले सकते हैं, ठीक है। हालांकि इनके बुक काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, इनके तीन बुक है अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं। एक और बुक मेरे पास है, Panchayati Raj एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन सभी बुक का दोस्तों आपको लिंक दे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। या इनका जो नंबर है यहाँ पे दिया है स्टूडेंट सपोर्ट नंबर, इन पे कॉल कीजिए, आप इनको डायरेक्ट कॉल करके इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं, या कोई जानकारी चाहिए तो इनके नंबर पे कॉल करके आप प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आप लोग को कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.